जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, bihar deled की परीक्षा जो कि 30 मार्च से स्टार्ट है, तो साथियों उसके लिए आज की इस वीडियो में महा मैराथन क्लास को लेकर आए हैं, जिसमें साथियों हम लोग जीके जीएस से टोटल 80 सिलेक्टेड क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जो कि साथियों आपके एग्जाम में पूछे जाने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। बिल्कुल इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो साथियों आप सभी सेशन को बिना स्किप किए लास्ट तक पूरा ध्यानपूर्वक देखिए। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग साइंस विज्ञान के प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि क्वेश्चन नंबर इक्यावन से दिया हुआ है। उसके बाद फिर हम लोग सामाजिक अध्ययन के प्रश्नों को कवर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है, मनुष्यों में कितने प्रकार के दांत होते हैं? चार, पाँच, दो या फिर तीन। और साथियों प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में अपना अपना आंसर जरूर करना है। तो यहाँ पर देखिए मनुष्यों में कितने प्रकार के दांत होते हैं, तो इसका सही आंसर है चार प्रकार के दांत होते हैं। कौन कौन से? तो कृंत हो गया, भेदक या रदनक हो गया, तीसरा आपका हो गया अग्रचवर्णक और चौथा हो गया आपका चवर्णक। ये आपको ध्यान रखना है। तो मनुष्य में कितने प्रकार के दांत होते हैं? चार प्रकार के दांत होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, गुरुत्वाकर्षण का नियम खाली स्थान को लागू होता है। बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है साथियों, आपको एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। गुरुत्वाकर्षण का नियम खाली स्थान लागू होता है। तो प्यारे साथियों गुरुत्वाकर्षण का नियम जो है वर्ष सोलह सौ सतासी में किसने दिया था? तो आप सभी जानते हैं न्यूटन ने दिया था। और गुरुत्वाकर्षण का नियम किन्हीं भी दो वस्तुओं के बीच लागू होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है? एफ इज इक्वल टू होता है G into M one into M two बटे क्या होता है आर स्क्वायर. आगे देखिए, बड़े नगरों में सड़कों पर पीला सुनहरा प्रकाश देने वाले लैंपों में किस पदार्थ की वाष्प भरी होती है? तो साथियों आपने देखा होगा बड़े शहरों में सड़कों पर जो नीला सॉरी पीला सुनहरा प्रकाश देने वाला लैंप होता है, इसमें किस पदार्थ की वाष्प भरी होती है? तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? तो तिरपन के लिए आंसर हो जाएगा सोडियम भरा होता है। सोडियम का सिंबल क्या होता है? एन ए होता है। और इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? ग्यारह।
अगला क्वेश्चन देखिए, सौर परिवार में सूर्य से बसे दूर का ग्रह कौन सा है? देखिए हमने आपको बताया था सूर्य से दूरी के क्रम में सभी ग्रहों का नाम, तो सूर्य से सबसे नज़दीक सबसे पहले आता है बुध, जो कि सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। बुध के बाद क्या आता है? शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। लास्ट में क्या होता है? वरुण होता है। तो यहाँ पे सबसे दूर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन प्लूटो, यानी कि वरुण को इंग्लिश में बोला जाता है प्लूटो। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? बी ऑप्शन प्लूटो। साथियों शुक्र ग्रह की बात करें, ये सौरमंडल का सबसे गर्म और चमकीला ग्रह है, इसे भी ध्यान रखिएगा। और बृहस्पति जो है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें अंतरिक्ष में नहीं पाई जा सकती है? चलिए क्वेश्चन नंबर 55 के लिए आंसर कीजिए। बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है। तो देखिए इसका आंसर जो भी बच्चे डी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है ध्वनि तरंगे, क्योंकि साथियों ध्वनि को गमन करने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है और अंतरिक्ष में कोई भी माध्यम नहीं है, वहाँ पे ना तो वायु है ना तो हवा है, और ध्वनि जो है ये निर्वात में गमन नहीं कर सकती है। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? ध्वनि तरंगे। हमारे दृष्टि से मस्तिष्क का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो साथियों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन छप्पन के लिए बी, सेरिबम। यहाँ पे सेरिब्रम होगा, इसको सही कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मलेरिया से पीड़ित व्यक्ति को कौन सी दवा दी जाती है? और देखिए साथियों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को लाइक करके और आज के सेशन को अपने सभी मित्रों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए और डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है दोपहर तीन बजे से। तो मलेरिया से पीड़ित व्यक्ति को कौन सी दवा दी जाती है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कैमाक्विन। ध्यान रखना है कौन सी दवा है, कैमाक्विन। मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? चलिए अच्छा क्वेश्चन है, आंसर कीजिए। मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? तो साथियों ये है पिट्यूटरी ग्रंथि, जो कि मस्तिष्क में पाया जाता है, इसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। यकृत ग्रंथि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। मृदा विहीन खेती का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो साथियों मृदा विहीन खेती का वैज्ञानिक नाम पूछे तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है हाइड्रोपोनिक्स। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है उनसठ के लिए हाइड्रोपोनिक्स। आगे देखिए, निम्नलिखित गैसों में से सर्वाधिक विषैली गैस कौन सी है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन एग्जाम के लिए आंसर बताइए।
तो साथियों इन चारों ऑप्शन में से सबसे अधिक विषैली गैस की बात करें तो ये हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला होता है सीओ। कार्बन डाइऑक्साइड इसका फॉर्मूला CO2 है। ओजोन का अनुसूत्र पूछा जाता है O3 है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से जीवित प्राणियों के लिए जीव उत्प्रेरक कौन सा पदार्थ है? चलिए इकसठ के लिए आंसर कीजिए। तो साथियों यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इकसठ के लिए डी ऑप्शन हार्मोन्स। क्या आंसर होगा? हार्मोन्स। आगे देखिए, क्रोमोसोम्स निम्नलिखित में किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो साथियों क्रोमोसोम्स निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया से संबंधित है? आंसर है अनुवांशिक गुणों के पारगमन से। आगे देखिए, खाली स्थान एक दवा या पदार्थ है जिससे आपको आराम महसूस होता है और वह आपके शरीर के कार्य और प्रतिक्रिया को धीमे करता है। कौन सी दवा है? तो साथियों उस दवा का नाम याद रखिएगा, ये है डिप्रेसेंट, जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है। नाम क्या है? डिप्रेसेंट दवाइयाँ। ये क्या करती है? शरीर के कार्य एवं प्रतिक्रिया को धीमा कर देती है। और देखिए ऑप्शन बी में क्या है? एनाल्जेसिक। ये क्या करता है? तो ये दवाइयाँ शरीर के दर्द को कम करने के लिए होती है, इसे भी ध्यान रखिएगा। जब खाली स्थान की कमी होती है तब पेशियां थक जाती है। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको सोच समझकर आंसर करना है। तो यहाँ पे जो भी बच्चे लैक्टिक अम्ल बता रहे हैं उनका गलत है, लैक्टिक अम्ल यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पर जो आंसर होगा ये होगा एटीपी। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है, एटीपी। कोशिका के साइटोप्लाज्म में माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी का निर्माण होता है जो शरीर को ऊर्जा देता है। और जब एटीपी की कमी होती है तो पेशियां क्या हो जाती है? थक थक जाती है। तो आंसर यहाँ पे होगा एटीपी। इसका फुल फॉर्म पूछे तो इसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अमोनियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है? और देखिए साथियों प्रश्नों के साथ हम आपको जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट को बता रहे हैं आपको केवल क्या करना है, ध्यानपूर्वक सुनना है। तो अमोनियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र यहाँ पे हो जाएगा B option N H four N O three. ये क्या है? अमोनियम नाइट्रेट का सूत्र है। प्रेरण कुंडली का आविष्कार किसने किया था? देखिए प्रेरण कुंडली जिसको इंग्लिश में इंडक्शन कॉइल कहा जाता है, तो साथियों इसका आविष्कार किया था निकोलस कॉलन ने। यहाँ पर देखिए डी ऑप्शन में दिया है निकोलस कॉलन ने। कौन सा अंग वसा में घुलनशील विटामिनों का भंडारण करता है?
तो साथियों इसके लिए आंसर यहाँ पे हो जाएगा कौन सा अम्ल है? तो साथियों ये हो जाएगा आपका यकृत। कौन सा अंग है? यकृत अंग है जो वसा में घुलनशील विटामिनों को क्या करता है? भंडारण करता है। अब यहाँ पे घुलनशील विटामिन की बात करें तो देखिए दो ऐसे विटामिन है, विटामिन बी और विटामिन सी। ये दो ऐसे विटामिन है जो जल में घुलनशील होते हैं और बचे विटामिन ए, डी, ई, के, ये चार विटामिन ऐसे हैं जो वसा में घुलनशील होते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। तो आंसर यहाँ पे आपका क्या होगा? यकृत। एफ ई के न्यूक्लियस में 16 प्रोटॉन होते हैं। सबसे पहले यहाँ सही कीजिए, 16 नहीं होगा 26 होगा। तो F E two plus ion में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे देखिए एफ ई टू प्लस, यहाँ पे क्या है? प्लस है। तो प्लस कब चार्ज आता है? जब इलेक्ट्रॉन त्याग करता है। तो जो इलेक्ट्रॉन त्याग करता है उस पर चार्ज आता है प्लस, और जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है उस पर आता है माइनस। तो दो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है, तो पहले से यहाँ पे देखिए क्या है, एफ ई में देखिए प्रोटॉन की संख्या बराबर होता है इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो यहाँ पे 26 प्रोटॉन की संख्या है, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या भी क्या होगा? 26 यहाँ पे हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या है, दो प्लस यानी कि दो इलेक्ट्रॉन त्याग कर रहा है, तो 26 इलेक्ट्रॉन में दो घटा दीजिए तो ये हो जाएगा 24 इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर आ, फेरस ने दो इलेक्ट्रॉन का त्याग किया है, इसलिए यहाँ पे देखिए चार्ज जो है दो प्लस आया है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, 26 में दो को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 24। आगे देखिए, निम्नलिखित तत्वों में से किसका गलनांक सबसे कम है? तो देखिए सबसे कम गलनांक किसका होगा? टाइटेनियम का देखिए सबसे अधिक होगा, ये तो आंसर होगा नहीं। अब देखिए आर्गन, गंधक और जिंक, तो जिंक का होता है यहाँ पे 419 के आसपास में इसका गलनांक। आर्गन का होता है एक सौ नवासी माइनस एक सौ नवासी डिग्री सेल्सियस होता है आर्गन का, और गंधक का होता है 115.2, तो माइनस में आर्गन है, तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? आर्गन। आर्गन का गलनांक कितना होता है? माइनस एक सौ नवासी दशमलव चार डिग्री सेल्सियस, तो आंसर होगा आर्गन। अब यहाँ से सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन है, सोशल स्टडी, तो इकहत्तर नंबर से है, रिंग कुशन का प्रयोग कब किया जाता है? तो साथियों किसी रोगी को शय्याघाव होने पर रिंग कुशन का प्रयोग किया जाता है, तो आंसर होगा शय्याघाव होने पर। गोंद का क्लप किस प्रकार के वस्त्र में लगाया जाता है? तो देखिए साथियों सूती वस्त्र धुलने पर मुड़ जाते हैं, आपने देखा होगा, इन्हें सीधा करने के लिए क्लब का प्रयोग किया जाता है, तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? सूती। आगे देखिए, टायलिन नामक एंजाइम किसमें पाया जाता है?
तो साथियों टायलिन नामक जो एंजाइम है लार रस में पाया जाता है। इस पर स्टार मार्क कर लीजिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। किसमें पाया जाता है? लार में। द्वितीय रंग कौन कौन सा है? देखिए सबसे आपको सबसे पहले आपको पता होना चाहिए प्राथमिक रंग कौन कौन से है। तो तीन प्राथमिक कलर है, ट्रिक है R G B, red green blue. देखिए येलो प्राथमिक में नहीं आएगा, पहले ही आपको बता देते हैं, रेड ग्रीन ब्लू ये प्राथमिक है और द्वितीयक में आपका आ जाएगा नारंगी, बैंगनी और नीला। इनमें से एक वेद संगीतमय कौन सा है? यानी कि भारतीय संगीत का जनक किस वेद को कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो देखिए भारतीय संगीत का जनक सामवेद को कहा जाता है। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है, अथर्ववेद सबसे बाद वाला वेद है। जलोढ़ मिट्टी कहाँ पर मिलती है? देखिए साथियों जलोढ़ मिट्टी इसका सबसे ज़्यादा विस्तार है भारत में। ये दो प्रकार की होती है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी और नई जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी कहाँ मिलती है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा गंगा यमुना मैदान में। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल परिरक्षण में प्रयोग नहीं किया जाता है? तो नहीं किया जाता है यहाँ पे कैल्शियम बाइकार्बोनेट का, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? देखिए सप्तक क्या है? तो संगीत में गायन से संबंधित है सप्तक, और एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है, बारह स्वर होते हैं। एक किलोबाइट यानी केबी किसके तुल्य होता है? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। एक एमबी बराबर क्या होता है? दस सौ चौबीस केबी। तो एमबी तो ऑप्शन में है नहीं, तो यहाँ पे बताना है एक किलोबाइट यानी एक केबी किसके तुल्य होगा? तो ये हो जाएगा दस सौ चौबीस बाइट के बराबर। देखिए सी ऑप्शन में दिया हुआ है। तिरासीवें ऑस्कर पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसने जीता है? तो साथियों इसका आंसर हो जाएगा द किंग्स स्पीच ने। किसने जीता है? द किंग्स स्पीच ने। कृषि उत्पादन को बढ़ाने के लिए क्या उपयोगी नहीं है? सिंपल सा क्वेश्चन है, जंगल काटना ये उपयोगी नहीं है। निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सबसे अधिक है? तो साथियों सबसे अधिक लवणता किस सागर में है? मृत सागर में है। किस सागर में है? मृत सागर में। आईपीएल किस खेल से संबंधित है? तो बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, ये क्रिकेट से संबंधित है आईपीएल। और आप लोग कमेंट करके बताइए आईपीएल की शुरुआत कब होती है। भारत में एशियाई खेल सर्वप्रथम कहाँ पर आयोजित किए गए थे? ऑप्शन देख लीजिए, कलकत्ता, दिल्ली, चेन्नई या फिर मुंबई।
तो यहाँ पर चौरासी के लिए जो आंसर हो जाएगा दिल्ली। भारत में एशियाई खेल सर्वप्रथम कहाँ पर आयोजित किए गए थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली में। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है, हॉकी। किसके द्वारा वायुमंडल का प्रदूषण नहीं हो सकता है? बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है। Carbon monoxide, sulphur dioxide, carbon dioxide, इन सभी से प्रदूषण होता है, लेकिन हाइड्रोजन से प्रदूषण नहीं होता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में गैस पूछे तो हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन माना गया है। जलीय प्रदूषण में कौन सा कारक प्रमुख है? तो साथियों सबसे प्रमुख कारक जो है इसमें औद्योगिक रसायन है। इस क्वेश्चन पर भी स्टार मार्क कर लीजिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में वायु प्रदूषण का नवीनतम घटना जो भयंकर विनाश का कारण हुई वह कौन सी है? तो यहाँ पर अट्ठासी के लिए आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा एम आई सी गैस दुर्घटना। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। एम आई सी अर्थात मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस दुर्घटना, इसको वायु प्रदूषण की वजह से होने वाली सबसे बड़ी दुर्घटना मानी जाती है। ये कब हुआ था? तो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। आई सॉरी एम आई सी यानी मिथाइल आइसोसाइनाइड। कहाँ पर हुआ था ये घटना? तो मध्य प्रदेश के भोपाल में। डेट याद रखिएगा दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। खाली स्थान के फैसले भारत के बाकी सभी न्यायालयों को मान्य होते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर होगा भारत के उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट। भारतीय संविधान का जो आर्टिकल चौदह है इसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारत के सभी अदालतों पर अनिवार्य रूप से लागू होते हैं। और वर्तमान में भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो याद रखिएगा डी वाई चंद्रचूड़। कौन है? D Y Chandrachud. चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने नगर पालिका को किस भाग में सम्मिलित करके संवैधानिक मान्यता प्रदान की? तो देखिए चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम ने भारत के संविधान में भाग नौ ए जोड़ा था। तो यहाँ पे केवल भाग नौ दिया हुआ है, आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। चलिए फिर से यहाँ से देखिए साइंस विज्ञान का क्वेश्चन है इक्यावन नंबर से। आरएनए एक बहुलक अणु है, इसका फुल फॉर्म आपको बताना है क्या होगा। तो साथियों आरएनए का आपको सिंपली यहाँ पे फुल फॉर्म बताना है। तो आरएनए का फुल फॉर्म यहाँ पे क्या हो जाएगा? Ribo nucleic acid. देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं बी ऑप्शन में दिया हुआ है राइबो न्यूक्लिक एसिड।
डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन का साधारण नाम क्या है? तो साथियों डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन का साधारण नाम है फ्रियॉन। यहाँ पर देखिए बी ऑप्शन में दिया हुआ है फ्रियॉन। और इस गैस का इस्तेमाल कहाँ पर होता है? रेफ्रिजरेशन में होता है। आगे देखिए बल आघूर्ण की दिशा क्या होती है? और साथियों आपसे फिर से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया है प्लीज़ आप लोग सेशन को लाइक कीजिए और सेशन को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो बल आघूर्ण की दिशा क्या होती है? साथियों बल आघूर्ण की दिशा होती है प्रयुक्त बल की दिशा के लंबवत में। कौन सा अंग विषहरण करता है और पाचन के लिए आवश्यक रसायनों को पैदा करता है? तो ये है यकृत, जो कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। पानी में से ठोस पदार्थ को प्राप्त करने की सबसे किफ़ायती विधि कौन सी है? तो देखिए पानी में अगर ठोस पदार्थ को प्राप्त करना है तो इसके लिए सबसे उपयुक्त विधि है अवसादन विधि। आकाश या समुद्र की नीलिमा को मापने के यंत्र को कहा जाता है। तो इस यंत्र को कहा जाता है साइनोमीटर। बैरोमीटर क्या है? तो वायुमंडलीय दबाव को मापने वाला यंत्र है बैरो, बैरोमीटर। बेरी बेरी नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? देखिए साथियों विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, सी की कमी से स्कर्वी होता है। आ, विटामिन के देखिए तो रक्त को थक्का बनाने के लिए सहायक होता है। विटामिन ई इसका रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है और ये बांझपन के लिए उत्तरदायी है। तो आंसर यहाँ पे बेरी बेरी जो होता है विटामिन बी की कमी से, ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, इसको सही कर लीजिए। रतौंधी का रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो देखिए रतौंधी जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहा जाता है ये विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम पूछे तो रेटिनॉल होता है। विटामिन बी का होता है थायमिन, जिसकी कमी से बेरी बेरी होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। रक्त को थक्का यानी क्लॉट बनाने के लिए कौन सा विटामिन उपयोगी है? तो अभी हमने आपको बताया था रक्त को थक्का के लिए, थक्का बनाने के लिए जिम्मेदार विटामिन कौन सा है? तो साथियों ये है विटामिन के, जिसका रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन। अच्छा ये क्वेश्चन यहाँ से याद रखिएगा, कौन सा ऐसा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है? तो साथियों ये है विटामिन बी ट्वेल्व, जिसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन, इसमें कोबाल्ट धातु पाया जाता है। आजकल मलेरिया उन्मूलन अभियान में किस दवा का छिड़काव किया जाता है? तो साथियों इसका आंसर है डीडीटी का छिड़काव होता है। निम्नलिखित अयस्कों में से कौन सा लोहे का अयस्क नहीं है?
तो देखिए लिमोनाइट, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट लोहा का अयस्क है, जबकि हिलेराइट ये लोहा का अयस्क नहीं है। रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? चलिए तिरसठ के लिए आंसर बताइए। तो साथियों रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? तो यहाँ पर इसका आंसर होगा थर्मोस्टेट करता है, जो कि सी ऑप्शन में दिया है। शुष्क सेल का पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है। साथियों शुष्क सेल का जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है ये कार्बन की छड़ का बना होता है। व्यापारिक प्रतिष्ठानों की सजावट में नीले रंग का प्रकाश देने वाले बल्बों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो साथियों इसमें आर्गन गैस भरी जाती है। यहाँ पर देखिए सी ऑप्शन में दिया हुआ है। ठंडे देशों में कारों के रेडिएटरों में पानी न जमने देने के लिए पानी में कौन सा रासायनिक पदार्थ मिलाया जाता है? तो साथियों पानी में मिलाया जाता है एथिलीन ग्लाइकोल को, जो कि सी ऑप्शन में दिया हुआ है। रुधिर को पतला करने के रूप में किस दवा का प्रयोग होता है? चलिए अच्छा क्वेश्चन है, अड़सठ के लिए आंसर कीजिए। तो साथियों रुधिर को पतला करने के रूप में किस दवा का इस्तेमाल होता है? तो इसका इस्तेमाल होता है वाफरेन का। ऑप्शन ए में दिया हुआ है वाफरेन का। प्रोटीन की कमी के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? देखिए इस क्वेश्चन को हमने कल भी आपको बताया था, प्रोटीन की कमी से होने वाला बीमारी का नाम है क्वाशियोरकर। देखिए बी ऑप्शन में दिया हुआ है। खाली स्थान पौधे की एक ऐसी प्रजाति है जिसने कम पानी वाले वातावरण में जीवित रहने के लिए अनुकूलन किया है। तो जो कम पानी वाले वातावरण में जीवित रह सकते हैं पौधे की कौन सी ऐसी प्रजाति है? तो यह है मरुद्भिद। यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन में दिया हुआ है। अब यहाँ से फिर से सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चन है। कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है। तो देखिए दोस्तों कोयला जो है सबसे सस्ता ऊर्जा साधन है और इसका सबसे अधिक इस्तेमाल ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है, यानी विद्युत गृह में किया जाता है कोयला का सबसे अधिक उत्पादन। बहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आप सभी डबल स्टार मार्क कीजिए, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बैलाडीला की खदान किस लिए जानी जाती है? तो साथियों बैलाडीला छत्तीसगढ़ का पार्ट है और ये लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानव अधिकारों की घोषणा कब किया था?
तो साथियों ये किया था 10 दिसंबर 1948 को। कब किया था? 10 दिसंबर 1948 को। इसलिए प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाते हैं और 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस। किन राज्यों में उन्नीस सौ उनसठ में सर्वप्रथम पंचायती राज लागू किया था? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो देखिए साथियों, पंचायती राज को लागू करने वाला जो प्रथम राज्य है वो आंध्र प्रदेश है, सॉरी राजस्थान है। राजस्थान के नागौर से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज का आरंभ हुआ था और दूसरा राज्य हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। तो देखिए किस ऑप्शन में है, तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश यहाँ पर दिया हुआ है। तिहत्तरवां भारतीय संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो तिहत्तरवां भारतीय संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, यह पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। अस्पृश्यता की समाप्ति का संबंध किससे है? तो साथियों अस्पृश्यता की समाप्ति का संबंध जो है ये हो जाएगा अनुच्छेद 17 से। सूची वन को सूची दो से यहाँ पे मिलान करना है। तो देखिए वित्त आयोग की बात करें, ये हो जाएगा आर्टिकल 280 यानी एक आपका हो जाएगा यहाँ पे चार। वित्तीय आपातकालीन स्थिति बी के लिए आपका हो जाएगा कौन सा? तो यहाँ पे देखिए बी के लिए आपका हो जाएगा अनुच्छेद 360, बी का एक। राज्यसभा के लिए क्या हो जाएगा? राज्यसभा के लिए हो जाएगा 312 और संवैधानिक संशोधन के लिए तीन सौ अड़सठ। तो यहाँ पे ए का चार देख सकते हैं कि ऑप्शन में ए का चार है, तो आंसर हमारा डी ही होगा। राष्ट्रीय ध्वज में लंबाई तथा चौड़ाई का उचित अनुपात क्या है? तो साथियों हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है जिसे संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था, तो इसमें लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात रखा जाता है तीन अनुपात दो के अनुपात में रखा जाता है। और राष्ट्रीय ध्वज में जो चक्र है उसमें कितनी तिलियां होती है? साथियों 24 तिलियां होती है। निम्नलिखित में से कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता था? चलिए इस पर भी स्टार मार्क कर लीजिए। तो साथियों अवध के कृषक आंदोलन के नेता थे बाबा रामचंद्र। यहाँ पर देखिए ए ऑप्शन में दिया हुआ है। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? तो साथियों मणिपुर की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है। बाकी मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, इन सभी की सीमा बांग्लादेश से मिलती है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, मुद्रा टका है। भारत में कौन सा जंतु लुप्त हो गया? तो देखिए लुप्त हो गया यानी कहने का मतलब है लुप्त होने की कगार पर है, तो ऐसा है चीता।
एकत्रित वर्षा जल वर्षा के 30 से 40 मिनट बाद पीने योग्य नहीं होता है, इसका कारण क्या होता है? देखिए, जो वर्षा का जल होता है तो वर्षा होने के बाद 30 से 40 मिनट के बाद वो जो पानी होता है वो पीने योग्य नहीं रहता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसमें वो अम्लीय हो जाता है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा, अम्लीय हो जाता है। दिल्ली में किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर को लगाया था? तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिरोज शाह तुगलक ने। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सुमेलित नहीं है जेके मंदिर जो कि लखनऊ दिया है, ये गलत है। बाकी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, वृंदावन मंदिर मथुरा, देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर, ये सभी सही है। सोना का लैटिन नाम क्या है? इस पर भी स्टार मार्क कीजिए, हो सकता है तीस मार्च को ये क्वेश्चन पूछ ले। तो सोना का जो लैटिन नाम होता है ऑरम होता है। क्या होता है? ऑरम। शारदा अधिनियम, इस पर भी स्टार मार्क कीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितने निर्धारित की गई थी? तो साथियों इसका सही जवाब क्या है? तो बालिकाओं के लिए चौदह और बालकों के लिए अट्ठारह। तो देखिए ऑप्शन में दिया है चौदह और अट्ठारह। फ्यूज एक विद्युत परिपथ की सुरक्षा निम्नलिखित में से किससे करता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, ओवरलोडिंग यानी अतिभारण से करता है। निम्नलिखित में से कौन सा हमारे सौरमंडल का एक आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह है? तो देखिए आंतरिक या पार्थिव ग्रह क्या है? तो सूर्य से दूरी के क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये चार ऐसे ग्रह हैं जो कि आंतरिक ग्रह है। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ऑप्शन में देखिए मंगल दिया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर रेबीज फैला सकता है? देखिए रेबीज जो है एक जानलेवा वायरस है और कौन सा जानवर ये फैलाता है? तो कुत्ता। कौन सा ऊर्जा स्रोत पारंपरिक नहीं है? तो सौर किरणें ये पारंपरिक नहीं है। सौर किरणें से प्राप्त जैसे सौर ऊर्जा, ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत ये नहीं है, ये गैर पारंपरिक स्रोत है। बाकी कोयला, नाभिकीय ऊर्जा से प्राप्त विद्युत, पेट्रोल, ये सभी क्या है? पारंपरिक स्रोत है। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिए।